स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। जैसा कि Urdu grammar में आप सभी लोगों को पता है कि लगभग लगभग टॉपिक को पढ़ाया जा चुका है और आप सभी लोगों का भर भर के कमेंट आ रहा था कि मैम Urdu grammar के लगभग सभी टॉपिक को आप कवर कराई हैं, हर एक टॉपिक को पढ़ाई हैं, लेकिन एक ऐसा टॉपिक है जिसको आपने नहीं पढ़ाया है, मुहावरा। जितना भी मुहावरा होता है एक बार उसका एक कंप्लीट वीडियो आप दे देती, जितना भी मुहावरा होता है हर एक मुहावरे को करा देती, तो किसी भी मुहावरे को छूटने की गुंजाइश ही नहीं रहती। ठीक है, तो मैं सोची कि आप लोग बिल्कुल सही बोल रहे हैं, लगभग सभी टॉपिक को कवर कराया गया है। मुहावरा समझकर मैं सोची ये तो आसान होता है, लेकिन फिर भी कोई कोई ऐसा पूछ देता है क्वेश्चन जिसको मतलब स्टूडेंट जो है ना उसको लेकर कंफ्यूज में कंफ्यूज हो जाते हैं, कंफ्यूजन में आ जाते हैं कि आखिर इसका मतलब क्या है। ठीक है, तो आज के इस वीडियो में आप लोगों के इसी कमेंट के बेस पर आप लोगों ने बहुत ही प्यारा प्यारा भर भर के कमेंट किया कि यस मैम मुहावरा का वीडियो आना चाहिए। तो आप लोगों के कमेंट और आप लोगों के डिमांड पर आज के इस वीडियो में मैं जितना भी मुहावरा है सभी के सभी मुहावरे को कंप्लीट कराने वाली हूँ। तो वीडियो तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वीडियो को लाइक करें और जितना ज़्यादा हो सके आप लोग शेयर करें। चैनल पर नए नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। और जो कुछ भी समझाया जाता है आज के इस वीडियो में अगर समझ में आता है तो कमेंट बॉक्स में लिख कर बताएं कि यस हमें समझ में आया है। ठीक है ना, तो चलिए आज के इस वीडियो को हम लोग स्टार्ट करते हैं और जितना भी मुहावरा है ना उसको मतलब स्टार्टिंग से लेकर अंत तक पूरा निचोड़ निकाल कर समझते हैं। ठीक है, हर एक मुहावरे को आज के इस वीडियो में आप लोग को कंप्लीट कराने वाली हूँ। So now without any further delay let's go to start.
तो देखिए यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, लिखा हुआ है यहाँ पर मुहावरा, यानी कि ये सब जितने भी इस लाइन में देखने को मिलेंगे वो मुहावरा मिलेंगे। और फिर ये है मानी, यानी कि इस मुहावरे का यहाँ पर एक लाइन से मानी लिखा हुआ है। और फिर इन मुहावरों को जुमले में भी इस्तेमाल किया गया है, यानी कि सेंटेंस में भी इस्तेमाल किया गया है। चलिए देखते हैं सबसे पहला मुहावरा क्या है। सबसे पहला मुहावरा है आसमान से तारे तोड़ना। बहुत ही खतरनाक मुहावरा। इसका मतलब क्या होता है? बहुत मुश्किल काम को हल करना। यानी कि इस मुहावरे का मतलब ये तो यहाँ पर लिख दिया गया है, लेकिन अब इस मुहावरे को जुमले में यानी कि सेंटेंस में, वाक्य में इस्तेमाल किया गया है। कैसे? आजकल सरकारी नौकरी हासिल करना आसमान से तारे तोड़ने के बराबर है। यानी कि आसमान से तारे तोड़ने का मतलब क्या होता है? बहुत ही ज़्यादा मुश्किल काम करना। तो आजकल सरकारी नौकरी हासिल करना, गवर्नमेंट जो है ना नौकरी हासिल करना आसमान से तारे तोड़ने के बराबर है। यानी कि बहुत ही ज़्यादा मुश्किल काम है, बहुत ही रगड़ना पड़ रहा है, बहुत ही ज़्यादा मेहनत करना पड़ रहा है, तब जाकर हमें एक सरकारी कॉलेज सॉरी सरकारी नौकरी मिल रही है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला मुहावरा है आब आब होना।
इसका मानी होता है शर्मिंदा होना। अब इसको जुमले में देखिए इस्तेमाल किया गया है। हामिद अपने किए पर आब आब हो गया, यानी कि उसने जो किया वो अपने किए पर क्या है, शर्मिंदा है। अगला मुहावरा है आब व दाना उठना, एक जगह से दूसरी जगह चले आना। इस मुहावरे का मतलब होता है जैसे कि हामिद का पटना से आब व दाना उठ गया, यानी कि इसी मुहावरे को यहाँ पर जुमले में इस्तेमाल करके कहा जा रहा है कि हामिद का पटना से आब व दाना उठ गया, यानी कि हामिद जो है ना पटना को छोड़ करके दूसरी जगह चला गया। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला मुहावरा है अब तब होना। अब तब होना का मतलब होता है बुरा हाल होना, उनकी हालत अच्छी नहीं, अब तब हो रहे हैं। इससे डायरेक्ट पता चल रहा है कि वो जो है ना उनका बुरा हाल हो रहा है। आपे से बाहर होना, ये तो आप लोग सुने होंगे। आपे से बाहर का मतलब होता है गुस्से से बेखुद होना, यानी कि बहुत ज़्यादा गुस्सा होना। ठीक है, मेरी बात सुनकर हामिद आपे से बाहर हो गया, यहाँ पर जुमले में इस्तेमाल कर दिया गया है। क्वेश्चन आप लोगों से इसी तरीके से पूछा जाएगा कि मुंदरजा ज़ैल या फिर कोई भी एक मुहावरा दे देगा, जैसे कि मान लीजिए आपे से बाहर होना। ठीक है, आपे से बाहर होना एक मुहावरा दे देगा, मतलब कोई भी एक मुहावरा दे सकता है और कहेगा कि इस मुहावरे का मानी बताइए। ठीक है, और सब्जेक्टिव में पूछता है मुहावरे को जुमले में इस्तेमाल कीजिए, यानी कि इसी यहाँ पर जिस तरह इस मुहावरे को जुमले में इस्तेमाल किया गया है, इसी तरीके से आप लोगों को भी जो है ना मुहावरों मुहावरे को जुमले में इस्तेमाल करके लिखना होता है। ठीक है, अगला देखिए, अगला मुहावरा है आस्तीन चढ़ाना। ये क्वेश्चन पूछा हुआ है। ठीक है, ये क्वेश्चन जो है ना बिहार बोर्ड की तरफ से पूछा हुआ क्वेश्चन है। आस्तीन चढ़ाना का मतलब होता है लड़ने पर आमादा होना, यानी कि मैंने हामिद के ख़िलाफ़ आस्तीन चढ़ा ली, यानी कि मैंने हामिद के ख़िलाफ़ जो है ना लड़ने पर आमादा हो गया। ठीक है, आस्तीन का सांप होना ये भी इम्पॉर्टेंट है। असल में दोस्त बातिन में दुश्मन होना, यानी कि रियल में दोस्त, लेकिन अगर बात की जाए अंदर से तो अंदर से दुश्मनी होना किसी इंसान के प्रति, तो उसी को हम क्या कहते हैं, आस्तीन का सांप होना। यानी कि आप लोग सुने होंगे कोई कोई फिल्म में डायलॉग भी होता है कि अरे तुम तो आस्तीन के सांप निकले सांप। ठीक है, यानी कि आस्तीन का सांप मतलब क्या, रियल में जो है ना दुश्मन, लेकिन दिखावे में दोस्त। हामिद आस्तीन का सांप निकला। ठीक है, अपना उल्लू सीधा करना का मतलब होता है किसी को बेवकूफ़ बनाकर अपना काम निकाल लेना, यानी कि किसी को बेवकूफ़ बनाकर अगर आप अपना काम निकलवा लेते हैं तो उसको उसका मतलब क्या होता है, अपना उल्लू सीधा करना। किसी का भला हो या ना हो, मैं अपना उल्लू सीधा कर लेता हूँ, यानी कि मैं अपना काम निकलवा लेता हूँ बेवकूफ़ बनाकर। अपना सा मुँह लेकर रह जाना, इसका मतलब होता है शर्मिंदा होना। हामिद जैद से मिलने पर अपना सा मुँह लेकर रह गया। ठीक है, जुमले में इस्तेमाल कर दिया गया है। अगला मुहावरा है अपने हक में कांटा बोना, ऐसा काम करना जो अपने लिए नुकसानदा हो।
जैसे कि ज़ैद हामिद से मिलकर अपने हक में कांटा बो रहा है। या फिर इसी मुहावरे का एक सिमिलर मुहावरा आप यूँ कह सकते हैं होता है आ बैल मुझे मार, यानी कि खुद के लिए परेशानी बुलाना, यानी कि ऐसा काम करना जो खुद के लिए नुकसानदेह हो, यानी कि खुद परेशानी में आप चले जाएं, ठीक है। अगला मुहावरा है अपने मुंह मियाँ मिट्ठू बनना, यानी कि अपनी तारीफ़ खुद करना। हामिद दोस्तों के बीच अपने मुंह मियाँ मिट्ठू बनता है, ठीक है। सबसे पहले तो खुद की तारीफ़ करना नहीं चाहिए। आगे बढ़ते हैं, अगला देखिए, अगला मुहावरा है आसमान पर दिमाग होना, यानी कि बहुत गुरूर होना। रिज़ल्ट अच्छा होते ही हामिद का दिमाग आसमान पर है, ठीक है, यानी कि रिज़ल्ट अच्छा होते ही हामिद का, हामिद को जो है ना अपने आप पर बहुत ज़्यादा गुरूर हो गया है। तो अगला मुहावरा है अपने गरीबा में मुंह डालकर देखना, यानी कि अपनी हालत पर गौर करना। हर शख्स को अपने गरीबा में मुंह डालकर देखना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट मुहावरा है आग पर तेल छिड़कना, यानी कि गुस्सा भड़काना। आप लोग सुने होंगे आग पर तेल छिड़कने की ज़रूरत नहीं है, तो इसका मतलब क्या होता है, गुस्सा भड़काना। जैसे कि हामिद आग पर तेल छिड़कने में माहिर है, यानी कि गुस्सा भड़काने में माहिर है। अगला मुहावरा है आफ्ताब को चिराग दिखाना। इसका मतलब होता है तजुर्बाकार को अकल बताना। आफ्ताब को जब आप लोग चिराग दिखाएंगे, सूरज के पास तो खुद रोशनी होता है, खुद प्रकाश होता है, और उसको ले जाकर आप चिराग दिखाएंगे, इसका मतलब यही होता है कि जो आदमी अक्लमंद है उसको अकल बताना। हामिद के मुकाबले में ज़ैद का नाम लेना आफ्ताब को चिराग दिखाना है। नेक्स्ट मुहावरा है ओसान ख़ता होना, ठीक है, यानी कि बदहवास होना, यानी कि रिज़ल्ट देखकर मेरा ओसान ख़ता हो गया है, ठीक है। एड़िया रगड़ना यानी कि बेबसी की ज़िंदगी गुजारना, एड़िया रगड़ने से तो मौत बेहतर है। और नेक्स्ट मुहावरा है आग भी आँख बिछाना, यानी कि खूब खातिर मदारात करना। हामिद जब भी आता है मैं आंखें बिछा देता हूँ, यानी कि खूब खातिरदारी करता हूँ। आटे दाल का भाव मालूम होना, यानी कि अहमियत और परेशानी का एहसास होना। सवाल देखकर हामिद को आटे दाल का भाव मालूम हो गया, यानी कि इसको पता चल गया, अहमियत और परेशानी का एहसास उसको हो गया कि हाँ सवाल किस लेवल तक का है। आँख चुराना का मतलब होता है मुंह ना दिखाना या फिर नज़र बचाना। हामिद को देखकर ज़ैद आँख चुराता है, ठीक है। तो ये मुहावरे में इस, इस मुहावरे को जुमले में इस्तेमाल किया गया है। अगला देखिए, अगला मुहावरा है आँख बदलना, यानी कि बेरुखी से पेश आना। रिज़ल्ट अच्छा होने पर हामिद ने आंखें बदल ली। आँख दिखाना का मतलब होता है गुस्सा करना। हामिद अक्सर ज़ैद को आंखें दिखाता है। ये भी क्वेश्चन पूछा गया है, आँख दिखाने का मतलब क्या होता है। एक और मैं आप लोगों को बता देती हूँ, एक और क्वेश्चन पूछा गया है आँख बिछाना का, और एक ये है आफताब को चिराग दिखाना, ये भी मुहावरा से क्वेश्चन पूछा गया है। और आसमान पर दिमाग होना, ये भी क्वेश्चन पूछा गया है इस मुहावरे को लेकर। चलिए हम लोग कहाँ थे, आँख दिखाना तक थे। नेक्स्ट मुहावरा है आँख को, आँख का पानी ढलना यानी कि बेहया होना। हामिद, हामिद की आंखों का पानी ढल गया यानी कि हामिद जो है ना वो बेहया हो गया है। आंखें चार करना यानी कि आंख से आंख मिलना। तुम मुझसे कभी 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 भी आंखें चार नहीं कर सकते यानी कि आंख से आंख नहीं मिला सकते। आंखों का काजल चुराना यानी कि चोरी में महारत दिखाना। हामिद बहुत होशियार है, वह आंखों से काजल भी चुरा लेगा। आंखें लाल पीली करने का मतलब होता है गुस्सा होना, ये भी क्वेश्चन पूछा गया है। गुस्सा होना यानी कि हामिद खामखा ज़ैद पर आंखें लाल पीली कर रहा है। आंखों से ओझल होना मतलब दूर होना। हामिद तो पास होते ही मेरे आंखों से ओझल होते हो गया यानी कि हामिद जैसे ही एग्ज़ाम में पास हुआ तो मेरी आंखों से ओझल हो गया। आंखें पथराना का मतलब होता है मरने के करीब होना यानी कि हामिद के वालिद की आंखें पथरा गई हैं। ठीक है। आंखों पर पर्दा पड़ना यानी कि गाफिल होना, मेरी आंखों पर पर्दा पड़ गया था तभी यह काम बिगड़ गया। ठीक है। आंखों में खून उतरना यानी कि गुस्से से आंखें लाल होना। हामिद की बातें सुनकर मेरी आंखों में खून उतर आया। आंख में धूल झोंकना, ये भी क्वेश्चन पूछा है। देखिए ये मुहावरा पूछा गया था। ठीक है, इसका मतलब क्या होता है, धोखा देना। हामिद टीचर की आंखों में धूल झोंकने में माहिर है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला मुहावरा है आंखें भराना। आंखें भराने का मतलब होता है आंखों में आंसू आना। हामिद की बातें सुनकर मेरी आंखें भर आईं। आंखें बंद कर लेना, इसका मतलब होता है मर जाना। घरेलू झगड़ों की वजह कर हामिद के वालिद ने आंखें बंद कर ली। आंखें रोशन होने का मतलब होता है खुश होना। हामिद के मिलते ही आंखें रोशन हो गई। अगला है आंखें, आंखों में खटकना, ये भी क्वेश्चन पूछा गया था। आंखों में खटकना का मतलब होता है देखने में अच्छा नहीं लगना। हामिद दोस्तों की आंखों में खटकता है। उंगली उठाना का मतलब होता है इशारा करना। हामिद की हरकत से उसके ख़ानदान पर उंगली उठ रही है। आज कल करना यानी कि टाल मटोल करना, किसी काम को आज कल पर न टालो। आड़े आना का मतलब होता है वक्त पर काम आना। बुरे वक्त में किसी के आड़े आना नेकी है, यानी कि किसी के काम आना नेकी है। आड़े हाथों लेना यानी कि बुरा भला कहना। हामिद ने ज़ैद को आड़े हाथों लिया। अल्लाह को प्यारा होना यानी कि मर जाना। हामिद के वालिद का रात, हामिद के वालिद कल रात अल्लाह को प्यारे हो गए। आलोप होना यानी कि रूपोश होना, यानी कि रिज़ल्ट के बाद तुम ऐसा आलोप हो गए कि नज़र आ रहे हो। ठीक है,
अगला है मुहावरा उल्लू बोलना यानी कि उजड़ जाना। जाहिद साहब की मौत के बाद उनके दफ्तर में उल्लू बोलने लगा। उल्टी गिन ग, उल्टी गंगा बहना, इसका मतलब होता है रस्म और रिवाज के ख़िलाफ़ होना। नौजवान ने वह रंग इख्तियार किया है जिससे यहाँ पर जो है ना थोड़ा सा कट गया है, एक मिनट, यहाँ पर नौजवान ने वह रंग इख्तियार किया है कि वहाँ अब उल्टी गंगा बहने लगी है। ठीक है, तो यहाँ पर रस्म उल्टी गंगा का मतलब होता है रस्म और रिवाज के ख़िलाफ़ होना। अगला मुहावरा है बाल बैका करना, नुकसान पहुंचाना, इसका मतलब होता है मेरे वालिद के होते हुए मेरा कोई बाल बैका नहीं कर सकता। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट मुहावरा है कि बोल बाला होना यानी कि तरक्की पर होना। उन दोनों सॉरी उन दोनों मैं बोल रही हूँ, इन दिनों अमेरिका का बोलबाला है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला मुहावरा है बाल की खाल खींचना यानी कि पूरी छानबीन करना। हामिद हमेशा बाल की खाल खींचता है। बाल बाल बचना यानी कि साफ साफ बचना। ठीक है, मैं कल रात हादसे में बाल बाल बच गया। बाल व पर निकलना यानी कि इख्तियार से बाहर निकलना। धीरे धीरे हामिद के बाल व पर निकलने लगे। नेक्स्ट मुहावरा है बात को पी जाना, ये भी क्वेश्चन पूछा गया था। बात को पी जाना का मतलब होता है बात को बर्दाश्त करना। जाहिद को बात पी जाने की आदत है। बातें लगाना यानी कि चुगली करना। जाहिद बातें लगाना नहीं जानता। आगे है बगले झांकना यानी कि जवाब न दे पाना। कल जाहिद मेरी बात सुनकर बगले झांकने लगा। बेड़ा उठाना यानी कि जिम्मेदारी लेना। जैद ने चोरी चोर को पकड़ने का बेड़ा उठा लिया यानी कि जिम्मेदारी ले ली। भाड़ झोंकना यानी कि झक मारना। तुम ड्राइवरी सीख कर भी भाड़ झोंक रहे हो। ठीक है, अगला मुहावरा है पापड़ बेलना यानी कि मुसीबत झेलना। जाहिद ने इस नौकरी के लिए बहुत पापड़ बेले यानी कि बहुत ज़्यादा मुसीबत झेले। अगला मुहावरा है पानी भरना, इसका मतलब होता है गुलामी करना। देखिए यहाँ पर सेंटेंस में यूज़ किया गया है कि हिंदुस्तानियों को अंग्रेज़ों का पानी भरना पसंद ना था यानी कि गुलामी करना पसंद ना था। आसमान पर सर उठाना यानी कि बहुत हंगामा करना। बाप के मरने पर जैद ने आसमान सर पर उठा लिया, ये भी क्वेश्चन पूछा था। आसमान टूट पड़ना यानी कि मुसीबत में फंस जाना। बाप के मरते ही जैद पर आसमान टूट पड़ा। आबरू में बट्टा लगना यानी कि बेइज्जत होना। लड़की के भाग जाने से ख़ानदान की आबरू में बट्टा लग गया। मैं तुम्हारा
ये जो है ना, ये हो गया सेंटेंस एक। अगला मुहावरा है आब आब करना, यानी कि शर्मिंदा करना। इसका जुमला में इस्तेमाल किया गया है, मैं तुम्हारी बातों से आब आब हो गया, यानी कि शर्मिंदा हो गया। आ बैल मुझे मार, देखिए ख्वाह मख्वाह के झगड़े में पड़ना, मैंने कब कहा था कि आ बैल मुझे मार, ठीक है, मतलब किसी तरीके से जुमले में इस्तेमाल कर देना है मुहावरे को, सेंटेंस को। पाँव ज़मीन पर न रखना, यानी कि बहुत इतरा कर चलना। रिज़ल्ट देखते ही हामिद के पाँव ज़मीन पर नहीं पड़ते। पाँव में मेहंदी लगाना, यानी कि बहाना हो जाना। तुम नहीं आए लगता है पाँव में मेहंदी लगा रखी है, ठीक है। चिराग लेकर ढूंढना, यानी कि बहुत मेहनत से तलाश करना। मैं तो भाई तुम्हारी, मैं तो भाई तुम्हें चिराग लेकर ढूंढता रहा। दांत खट्टे करना, यानी कि परेशान कर देना, ये भी क्वेश्चन पूछा गया था। हिंदुस्तानी फ़ौज ने पाकिस्तानियों के दांत खट्टे कर दिए। अगला है ज़ेर व ज़बर होना, यानी कि बर्बाद करना। रहमान ने रहीम को ज़ेर व ज़बर कर दिया। सर पाँव रख कर भागना, यानी कि बेतहाशा भागना। पुलिस को देखकर चोर जो है सर पाँव रख कर भाग गया, यानी कि बेतहाशा भागने लगा। नाक में दम करना, यानी कि किसी, किसी को हद दर्जा परेशान कर देना। जैद ने हामिद के नाक में दम कर रखा है, ठीक है। नाखून लेना, यानी कि होश में आना। जैसे कि जैद तुमको मैं आखिरी बार कहता हूँ कि होश के नाखून लो, यानी कि होश में आ जाओ। नौ दो ग्यारह होना, यानी कि भाग जाना, ये तो बहुत आसान है और ये बहुत बार पूछा भी गया है। चोर पुलिस को देखते ही नौ दो ग्यारह हो गया और ये बहुत इस्तेमाल भी किया जाता है लोगों के द्वारा। सर पर हाथ धर के रोना, यानी कि बहुत अफसोस करना। अपनी नाकामयाबी पर सर हाथ पैर सर पर हाथ रख कर ना बैठो, ठीक है। सर ख्वाब का पर लगना, यानी कि कोई अनोखी बात होना, जैसे कि तुम में कौन से सरखाब के पर लगे हुए हैं, ठीक है। हाथ धो बैठना, यानी कि दस्तबरदार होना। हामिद के वालिद बैठ हामिद के वालिद जो है वो बेटे से हाथ धो बैठे, ठीक है। हथियार डालना, यानी कि शिकस्त मान लेना। दुश्मन के सामने कमांडर ने हथियार डाल दिए, यानी कि हार मान ली। हथेली पर सरसों उगाना, यानी कि बहुत बड़ा काम करना। उस्मान के लिए इम्तहान पास करना हथेली पर सरसों उगाने के बराबर है।
तो चलिए आज के इस वीडियो को हम लोग यहीं पर एंड करते हैं। आज के इस वीडियो में हम लोग कंप्लीट मुहावरे को समझ गए हैं, ठीक है ना। जितना भी मुहावरा उर्दू लैंग्वेज में हो सकता है वो सारा का सारा मैं कंप्लीट कर ली। इसमें कुछ इंपॉर्टेंट भी थे जो कि मैंने आपको बीच बीच में बताया भी कि हाँ ये ये मुहावरे इंपॉर्टेंट है जो कि आप लोग के एग्ज़ाम में उस उस मुहावरे को डायरेक्ट हूबहू देकर क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। तो I hope आप लोगों को समझ में आया होगा। किसी भी तरह का कोई भी कंफ्यूजन है तो कमेंट बॉक्स में लिख कर बता दीजिएगा, नहीं तो समझ में आया है तो कमेंट बॉक्स में ये भी लिख कर बताना है कि यस हमें समझ में आया। और वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना है, ठीक है। तो चलिए फिर मिलेंगे हम लोग इसके नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।